Hi everyone, welcome back to another video. कैसे हो आप लोग? मैं आप लोग के लिए लेकर आ गया हूँ Udemy के पेड Courses बिल्कुल फ्री में। ये सारे के सारे Courses बिल्कुल फ्री में आपको मिलने वाले हैं। साथ में अगर आप कोर्स कंप्लीट करते हो तो आपको इनका सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा। इस वीडियो में आप लोग को मैं बेस्ट सेलर के Courses, हाई रेटेड Courses, साथ में जो Courses बहुत इंपॉर्टेंट हैं 4.0 से अबव उनकी रेटिंग है, और साथ में एट the last में ऐसे Courses के बारे में भी बताने वाला हूं जो कि न्यू हैं बट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का जो पहला कोर्स है वो है अपाचे कोर्डोवा। अगर आप मोबाइल ऐप्स वगैरह बनाना चाहते हो H T M L, C S S and JavaScript से, तो ये भी कोर्स जो है बहुत अच्छा हो सकता है आपके लिए, क्योंकि इसमें आपको मोबाइल ऐप्स बनाने के लिए बताया जाएगा, जिसमें आप एच टी एम एल use कर सकते हो, सी एस एस यूज कर सकते हो, साथ में ही जावास्क्रिप्ट भी यूज कर सकते हो। कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है। अब बढ़ते हैं आज के दूसरे कोर्स की तरफ। आज का जो दूसरा कोर्स है वो है mastering Figma beginners to expert. इसमें आपको वेब डिजाइन के बारे में, डेस्कटॉप प्रोग्राम डिजाइन के बारे में, ग्राफिक डिजाइन के बारे में, यूएक्स यूआई डिजाइन आप जैसे जानते हो, यूजर इंटरफेस, यूजर एक्सपीरियंस, ये सारी चीजें इसमें डिजाइन के लिए बताई जाएंगी। लोगो डिजाइन के लिए बताया जाएगा। कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है। कोर्स बिल्कुल फ्री में मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के तीसरे कोर्स की तरफ। आज का जो तीसरा कोर्स है वो है the 60 minutes master class on facilitating virtual meetings. Let suppose आप वर्चुअल मीटिंग कर, करते हो या फिर आपकी कंपनी में जरूरत पड़ती है तो ये कोर्स ले सकते हो। ये हाईएस्ट रेटेड कोर्स है वर्चुअल मीटिंग के रिगार्डिंग जो भी Courses अवेलेबल है Udemy पे। कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है। अब बढ़ते हैं आज के चौथे कोर्स की तरफ। आज का जो चौथा कोर्स है वो है non profit Google grant, ultimate non profit approval guide. अगर आप गूगल से एड ग्रांट लेना चाहते हो, गूगल से नॉन प्रॉफिट, बेसिकली आप नॉन प्रॉफिट ग्रांट लेना चाहते हो, कोई ऑर्गेनाइजेशन है जो आप चाहते हो कि ग्रांट ले लें गूगल से, तो ये कोर्स ले सकते हो। इसमें आपको अच्छे से समझाया जाएगा कि कैसे आप गूगल से अप्रूव करा सकते हो अपना ग्रांट। कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है। अब बढ़ते हैं आज के पांचवें कोर्स की तरफ। आज का जो पांचवा कोर्स है वो भी हॉट एंड न्यू 4.2 रेटिंग है, रिवर्स इंजीनियरिंग का कोर्स है। तो इसमें आपको 64 डीबीजी डिबगर जो होता है उसके बारे में बताया जाएगा, जो रिवर्स इंजीनियरिंग के लिए बेसिकली यूज होता है। जैसे यहाँ पे जो क्रैक में चैलेंजेस वगैरह होता है उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, पैचिंग कैसे कर सकते हो किसी प्रोग्राम का, जैसे उसका क्रैक कैसे बना सकते हो, ये सारी चीजें बताई जाएंगी। कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है। अब बढ़ते हैं आज के छठवें कोर्स की तरफ। आज का जो छठवां कोर्स है वो है बहुत ही इसेंशियल कोर्स, बहुत सारे लोग इसके लिए रिक्वेस्ट भी कर रहे थे, एक्सेल के बारे में। अगर आपको एक्सेल के फॉर्मूलाज, फंक्शंस के बारे में जानना है, कैसे इसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं, जैसे कैसे आप एक्सेल में फिल्टर, एंड और वगैरह, कैसे if condition वगैरह यूज कर सकते हो, कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है, इसको यूज करके आप कोर्स फ्री में इनरोल कर सकते हो।
अब बढ़ते हैं आज के सातवें कोर्स की तरफ। आज को जो सातवां कोर्स है वो है पब्लिक स्पीकिंग के बारे में। अगर आप अपना एक बहुत ही अच्छा पर्सनालिटी बनाना चाहते हो पब्लिक स्पीकिंग के लिए, आप कैसे ऑडियंस को इंगेज कर सकते हो, ये सारी चीज़ें सीखनी है तो कोर्स ले सकते हो। कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है। अब बढ़ते हैं आज के आठवें कोर्स की तरफ। आज का जो आठवां कोर्स है वो भी काफ़ी अच्छा है, इंग्लिश ग्रामर का कोर्स। अगर आपको इंग्लिश ग्रामर में टेंसेस, स्ट्रक्चर्स और भी बहुत सारी चीज़ें आपको ग्रामर रूल्स के बारे में सीखना है तो कोर्स ले सकते हो। कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है। अब बढ़ते हैं आज के नाइन्थ कोर्स की तरफ। आज का जो नाइन्थ कोर्स है वो है marketing automation and email marketing for beginners. आपको पता होगा अगर कोई भी आपका बिजनेस है, अगर आप ईमेल मार्केटिंग करना चाहते हो, अगर ईमेल मार्केटिंग करते हो तो आप बहुत ही अच्छे से अपने ऑडियंस के साथ, अपने जो भी जो आपके मार्केट में सामान खरीदते हैं उनके साथ आप बहुत अच्छे से इंगेज कर सकते हो। तो ये कोर्स ले सकते हो अगर आपके पास कोई एक बिजनेस है, आप ऑटोमेशन करना चाहते हो, ईमेल मार्केटिंग करना चाहते हो। कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है। अब बढ़ते हैं आज के टेंथ कोर्स की तरफ। आज का जो टेंथ कोर्स है वो है एडवांस बफर ओवरफ्लो अटैकिंग कोर्स। इसमें आपको स्टिंग अटैक्स के बारे में सिखाया जाएगा, विंडोज बफर ओवरफ्लोज के बारे में दिखाया जाएगा। बेसिकली इसमें जो एथिकल हैकिंग के रूल्स हैं, जो गाइड्स हैं, वो सारी चीजें आपको बताई जाएंगी। कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है। अब बढ़ते हैं आज के इलेवेंथ कोर्स की तरफ। जो आज का इलेवेंथ कोर्स है वो है Python for data science and data analysis. अगर आपको डेटा साइंस में जाना है या फिर डेटा एनालिसिस में जाना है तो आपको पाइथन या फिर आर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जानना ही चाहिए। अगर आपको पाइथन सीखना है डीप लर्निंग के लिए, मशीन लर्निंग के लिए, डेटा एनालिसिस के लिए, जैसे पाइथन में जो मॉड्यूल्स होते हैं नमपाई, पंडास, मैटप्लॉटलिब, तो ये कोर्स ले सकते हो। कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है। अब बढ़ते हैं आज के ट्वेल्थ कोर्स की तरफ। जो ट्वेल्थ कोर्स है वो है एंगुलर राउटर इन डेप्थ। अगर आपको एंगुलर राउटर के बारे में जानना है, आप कैसे एंगुलर सिंगल पेज एप्लीकेशंस बना सकते हो, तो कोर्स ले सकते हो। कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है, इसको आप यूज करके कोर्स फ्री में ले सकते हो। अब बढ़ते हैं आज के थर्टींथ कोर्स की तरफ। आज का जो थर्टींथ कोर्स है वो है पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। अगर आपको पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखना है, आप देख सकते हो इतनी सारी चीजें आपको बताई जाएंगी। कमेंट्स के बारे में, floats, tuples, numbers, while loop, if else, condition, variables, data structure, सब कुछ इसमें बताया जाएगा। कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है। अब बढ़ते हैं आज के फोर्टीन्थ कोर्स की तरफ। आज का जो फोर्टीन्थ कोर्स है वो है पाइथन थ्री के बारे में ही। आपको इसमें एक सिंपल गेम बनाने के लिए बताया जाएगा जिससे आपका जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स वगैरह हैं वो सारे क्लियर हो जाएंगे। कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है। अब बढ़ते हैं आज के लास्ट यानी पाइथन के जो क्विज के बारे में। जो फिफ्टींथ कोर्स है इसमें एक पाइथन का क्विज होगा, जिसमें जो पहला क्विज होगा जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में होगा, जिसमें टेन क्वेश्चंस हैं, और जो दूसरा क्विज है वो डेटा स्ट्रक्चर्स के बारे में है, जिसमें अट्ठारह क्वेश्चन होने वाले हैं। तो अगर आपको पाइथन आता है, पाइथन का बेसिक्स आता है, आपने पढ़ लिया तो क्विज दे के आपको इस सर्टिफिकेट ले सकते हो इस क्विज का। कोर्स का जो कूपन कोड है यहाँ पे दिया हुआ है। तो गाइज आज के लिए बस इतने ही Courses. I hope आपको आपके पसंद का कोर्स मिल गया है। अगर आपको और भी कोई कोर्स चाहिए तो आप जरूर कमेंट करके बताओ, मैं उसे होपफुली लाने की कोशिश करूंगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों के साथ भी आप वीडियो शेयर कर सकते हो और साथ में आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो और जो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है उसे भी ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहाँ पे भी मैं आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अपडेट्स लाता रहता हूँ। तो गाइज मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, have a good day, stay home, stay safe and keep learning.